हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप ही के चैनल CRICKET FANTASY 11 पर। भाइयों, मैं इस वीडियो में बात करूंगा STO vs UME के बीच E C S T ten Sweden का भाई नेक्स्ट मैच खेला जाना है। दोस्तों, मैं इस मैच को डीपली एनालिसिस करूंगा, साथ ही साथ भाई हम सभी प्लेयर का स्टैट जानेंगे, उसी के बेस पर अपने Dream11 की टीम क्रिएट करने वाले हैं। साथ ही साथ भाइयों, मैं आपको कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बेस्ट पिक बताने वाला हूं, तो भाई प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। इसी के साथ भाइयों, मैं आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों की ही टीम क्रिएट करके दूंगा, ताकि आप इस मैच में अच्छा खासा अमाउंट विन कर सकें। अगर भैया आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों रोज़ाना हम सभी मैचों की वीडियो डीपली एनालिसिस के साथ इसी चैनल पर कवर करते हैं। तो दोस्तों पहले हम विकेट कीपर सेक्शन से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात कर लेते हैं। भाई पहला प्लेयर निकल कर आया ए माथुर। जी हाँ दोस्तों, अगर हम इस प्लेयर की बात करें, केवल भाई इस सीजन का एक ही मैच खेला, यहाँ पर पहले ही मैच में इन्हें थर्टी टू रन बनाए थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा दोस्तों अगर खेलता है तो इस मैच में, ठीक है। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना इस प्लेयर को। सीनाली की बात कर लेते हैं भाई, इस सीजन के जहाँ पर भाई ये पाँच मैच खेला, इसने पहले मैच में जीरो रन बनाए, दूसरे मैच में जीरो, तीसरे मैच में दोस्तों छः रन और चौथे मैच में एक विकेट और भाई पाँच मैच में जीरो रन। इतना बड़े स्टैट्स है नहीं भाई, इसको मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, कोई सी भी टीम में मत ट्राई करना। एम मुस्तफ़ा की बात कर लेते हैं भाई, यहाँ पर इस सीजन के चार मैच खेला है, जहाँ पर भाई इसने पहले मैच में बारह रन बनाए, दूसरे मैच में बाईस रन, तीसरे मैच में तो पचास रन बनाए और चौथे मैच में थर्टी टू रन बनाए। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा दोस्तों, टीम के लिए ओपन करता हुआ दिखाई देगा। आपके लिए दोस्तों स्टार प्लेयर बन सकता है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के लिए, ठीक है। ए बाजाबा की बात कर लेते हैं भाई, इस सीजन के ये भी चार मैच खेला, पर पहले मैच में दो रन, दूसरे मैच में बाईस रन, तीसरे मैच में जीरो और चौथे मैच में भी जीरो, ठीक है भाई। इतना बड़े स्टैट्स में ये लगा नहीं, इसको भाई इसको मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, कोई सी भी टीम में मत ट्राई करना, ठीक है। पी सिंह की बात करें भाई, इस मैच में खेलेगा नहीं। जे सकाया की बात कर लेते हैं, अगर भाई खेलता तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, क्योंकि भाई एक ही मैच खेला, जब पहले ही मैच में तेरह रन बनाए, काफ़ी है दोस्तों, इनको एक्सपीरियंस है टी टेन खेलने का, ठीक है। मैं बात कर ले दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन से आपके लिए कौन सा इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। दोस्तों आपके लिए एम मुस्तफ़ा पहली पिक रहने वाली है। अगर भाई यहाँ से ए माथुर खेलता तो दूसरी पिक रहेगी ग्रैंड लीग की टीम के लिए, ठीक है। बात कर ले दोस्तों हम बैट्समैन सेक्शन में पहला प्लेयर आपके लिए मिलेगा ए तिवारी। जी हाँ दोस्तों, ये भी इस सीजन के तीन ही मैच खेला जाए, और पहले मैच में तेईस रन, दूसरे मैच में तो छः रन और तीसरे मैच में चार रन, ठीक है। केवल भाई तीन परसेंट सिलेक्शन है, अगर बंदा खेलता है तो आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकता है ग्रैंड लीग के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। के बट्स की बात कर लेते हैं भाई, देखो केवल एक ही मैच खेला था ये कल, यहाँ पर भाई इसने ट्वेंटी रन बनाए थे। मैं दोस्तों इसको लेकर गया था, जिसके कारण दोस्तों मैंने वन साइडेड विन करा, ठीक है। वन डाउन पर आपको बैटिंग करता हुआ दिखेगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा इस मैच के लिए भी, ठीक है। अगले बात प्लेयर की बात करें तो ए वदैया। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि भाई जहाँ पर इस सीजन के ये तीन ही मैच खेला है, जहाँ पर इसने पहले मैच में थर्टी फाइव रन बनाए, तीसरे दूसरे मैच में दोस्तों सतहत्तर रन प्लस भाई एक विकेट निकाला है।
भाई ये कल इनको काफ़ी लोग इग्नोर करके गए थे, लेकिन भाई मैंने इनको कैप्टन बनाया, जहाँ पर भाई मैंने वन साइडेड विन करा और टीम की तरफ से आपको ओपन करता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों कल इसका सिलेक्शन परसेंटेज केवल 55% था, आज देख सकते हो दोस्तों आप इसका 91 सिलेक्शन परसेंटेज हो चुका है। इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। अगर भैया आपको ही रोजाना अच्छे खासी विनिंग करनी है तो हमारे Telegram चैनल से आकर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि भाई हम अच्छे खासे सबको विनिंग करा रहे हैं। भी चलेंद्रा की बात कर लेते हैं भाई। देखो अगर इस प्लेयर की बात करें इस सीजन के भाई ये पाँच मैच खेला, जहाँ पर पहले मैच में जीरो रन, दूसरे मैच में दोस्तों फोर्टी सिक्स रन, तीसरे मैच में दोस्तों पाँच रन और चौथे मैच में पंद्रह रन और भैया पाँचवें मैच में नौ रन, ठीक है। ये भी भाई टीम की तरफ से ओपन करते हुए दिखाई देगा। दोस्तों दोनों ही प्लेयर आपको ओपन करते हुए दिखाई देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी आपको। दोस्तों ए बताइए दो ओवर के डालते हुए दिखाई देगा, ठीक है। इस बात का ध्यान देकर चलना, कैप्टनसी का बेस्ट पिक रहेगा इस स्मॉल लीग के लिए और ग्रैंड लीग में जरूरी इनको बनाकर चलना है, ठीक है। ऐसे यादवपाली की बात कर लेते हैं भाई। इस प्लेयर की बात करें यहाँ पर भाई ये भी दो मैच खेला, जहाँ पर इसने पहले ही मैच में भाई फोर जीरो रन बनाया, दूसरे मैच में तो फोर्टी सिक्स रन बनाया, ठीक है। ये भी दोस्तों टीम के लिए ओपन करता हुआ दिखाई दिया है कुछ मैचों में। अगर भाई इस मैच में खेलता है ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग की टीम तो मैं इनको सजेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। वहीं बात करें दोस्तों ए अबरार की, देखो भाई इस प्लेयर की बात करें इंपॉर्टेंट पिक रहेगा वाइस कैप्टनसी के लिए, क्योंकि भाई आपके लिए ओपन करते हुए दिखाई देगा यूएमई की तरफ से। यहाँ पर चार ही मैच खेला लास्ट में, यहाँ पर पहले मैच में तीन रन, दूसरे मैच में दो विकेट, तीसरे मैच दोस्तों फोर्टी वन रन और भाई चौथे मैच में थर्टी सेवन रन। वाइस कैप्टनसी दोस्तों बेस्ट पिक रहने वाला है, ठीक है। बाकी प्लेयर की बात करें भाई इनका भी इतना बड़ा स्टैट्स लगानी, भाई आपके लिए एक प्लेयर और बन सकता है पी नटराजन। जी हाँ दोस्तों, अगर ये बंदा खेलता तो आपके लिए डिफरेंशियल पिक्स बन सकता है, क्योंकि क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है टी टेन खेलने का और दोस्तों रिसेंटली मैचों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके आ रहा है, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात कर लेते हैं भाई, पहला प्लेयर आपके लिए है दोस्तों ए हुसैनी। जी हाँ दोस्तों, अगर इस प्लेयर की बात करें चार मैच खेला पर पहले मैच में छः रन, दूसरे मैच में तेरह रन, दूसरे मैच तीसरे मैच में बारह रन और चौथे मैच में सोलह रन। वन डाउन पर बैटिंग करता हुआ दिखेगा, ठीक है। आपको दो ओवर पूरे डालेगा भाई। काफ़ी लोग इसको वाइस कैप्टन नहीं बनाकर जा रहे, लेकिन भाई इसको ग्रैंड लीग में जरूर बनाना। वन डाउन बैटिंग करता हुआ दिखेगा, अगर ओपन फेल होती तो आपको काफ़ी ज़्यादा रन बनाकर दे सकता है और भाई अपने दो ओवर पूरे डालेगा, एक ओवर भाई अपने डेथ में लेकर आएगा, ठीक है। एच पटेल की बात कर लेते हैं भैया हम, जहाँ पर ये तीन मैच खेला, पहले मैच में नौ रन, दूसरे मैच में जीरो और तीसरे मैच में जीरो, ठीक है। दो बार बंदा अपने पूरे डालेगा, अगर खेलता तो आपके लिए इस ग्रैंड लीग के लिए डिफरेंशियल पिक बन सकता है, ठीक है। स्मॉल लीग की टीम में इनको सजेस्ट नहीं करूँगा। एस जुनेद की बात कर लेते हैं भाई, देखो इस प्लेयर की बात करें केवल तीन ही मैच खेला, पर पहले मैच में आठ रन एक विकेट, दूसरे मैच दोस्तों एक विकेट और तीसरे मैच दोस्तों जीरो विकेट, ठीक है। भाई ये बढ़िया प्लेयर है, इसलिए हम इनको लेकर चलेंगे।
ठीक है, अब अगले बात करें दोस्तों एस अरसाई की। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें, तीन मैच खेला पर पहले मैच में इक्कीस रन, दूसरे मैच में तेईस रन और तीसरे मैच दोस्तों ग्यारह रन। सेकंड राउंड में बैटिंग करेगा दोस्तों, आपको बैटिंग से अच्छे खासी पॉइंट दे सकता है एस टी ओ की टीम से। अब बात कर लेते हैं भैया हम बॉलिंग सेक्शन से। अगर भैया हम बॉलिंग सेक्शन से बात करें, पहले प्लेयर है एच हसन। जी हाँ दोस्तों, ये बंदा भी चार मैच खेला इस सीजन का, यहाँ पर पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में दो विकेट, तीसरे मैच में जीरो और चौथे मैच में भी जीरो, ठीक है। लेकिन भाई अपने दो ओवर पूरे डालेगा इस स्पेल के, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों के लिए, ठीक है। अगली बात करें दोस्तों डी सिंह। जी हाँ दोस्तों, कैप्टनसी के लिए बेस्ट पिक रहेगा टीम की तरफ से, काफ़ी ज़्यादा दोस्तों एक्सपीरियंस बॉलर है एस टी ओ की टीम का, अपने दो ओवर पूरे स्पेल के डालेगा। अगर भैया इसके लास्ट चार मैच की स्टैट्स की बात करें, पहले मैच में इसने दो विकेट निकाले थे दोस्तों, दूसरे मैच में एक विकेट, तीसरे मैच में दोस्तों चार रन प्लस दो विकेट और तीसरे मैच तो जीरो रन, केवल भाई सॉरी दोस्तों जीरो विकेट। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों हर मैच में दो विकेट निकाल कर आया बंदा, इंपॉर्टेंट भी रहेगा कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए ग्रैंड लीग की टीम में। अगर आप ज़्यादा टीम से खेल कर जाते हो तो भाई इसको जरूर बनाना एक टीम में आपको वाइस कैप्टन या कैप्टन, ठीक है। ए उपाध्याय की बात कर लेते हैं भैया, दो मैच खेला पर पहले मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में जीरो विकेट, केवल चार परसेंट सिलेक्शन है। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों अच्छा बॉलर है टीम की तरफ से खेलता है दोस्तों, अगले मोस्ट पिक रहेगा, ठीक है। पी मिश्रा की बात करें भाई, देखो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा दोस्तों। दोस्तों कल मैं इसको लेकर गया था जहाँ पर इसने एक विकेट निकाला था, काफ़ी ज़्यादा दोस्तों मैं अच्छे खासी पॉइंट दे गया, क्योंकि भाई इसके कारण मैं वन साइडेड विन करा स्मॉल लीग की टीम में, ठीक है। वहीं बात करें तो इसके लास्ट थ्री मैच के स्टैट्स के, जहाँ पर भाई इसने पहले मैच में एक रन एक विकेट निकाला था, दूसरे मैच में जीरो, तीसरे मैच में जीरो और चौथे मैच में एक विकेट, ठीक है। दो बार पूरे डालेगा दोस्तों, जो बॉलर आपको दो बार डालता हुआ दिखे वो भाई आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनता है, ठीक है। इस बात का ध्यान देकर चलना है। अगले प्लेयर की बात कर लेते हैं एम तोमर। जी हाँ दोस्तों, अगर भैया इस प्लेयर की बात करें जहाँ पर भाई तीन ही मैच खेला पर पहले मैच में सत्ताईस रन दो विकेट, दूसरे मैच में भैया एक विकेट और तीसरे मैच में एक विकेट, अपने हर मैच में विकेट निकाला, दो बार अपने पूरे ही डालेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट पिक है। एस पोकाला की बात कर लेते हैं भैया, ये चार मैच खेला इस सीजन के, यहाँ पर पहले मैच में एक, दूसरे मैच में भी एक विकेट, ये तीसरे मैच में जीरो और चौथे मैच में एक विकेट, ठीक है। दो बार पूरे डालेगा, वाइस कैप्टन से दोस्तों बेस्ट पिक रहेगा, ठीक है। ग्रैंड लीग की टीम में अपना एक बार पूरा डेथ में डालेगा। अब दोस्तों मैं टीम का प्रीव्यू दिखा देता हूँ। अगर भाई हम कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें भाई, आपके लिए पहले प्लेयर रहेगी स्मॉल लीग की टीम के लिए ए बदैया और भाई ए हुसैन, ठीक है। सॉरी दोस्तों ए हुसैन नहीं, आपके लिए यहाँ से रहेगा ए अबरार, ठीक है भाई। आपके लिए मतलब कि भाई स्मॉल लीग के लिए वाइस कैप्टन कैप्टन मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ग्रैंड लीग की टीम के लिए बात बताऊं तो भाई आपके लिए डी सिंह भाई पहली चॉइस रहेगा, दूसरी भाई आपके लिए रहेगा ए हुसैन ही, ठीक है। भाई यहाँ से लिए आपके एम मुस्तफ़ा और एस आर साई और भाई यहाँ से एस पुकाला। भाई आपके लिए मैंने पांच पिक बता दिए ग्रैंड लीग के लिए, आप इनको जरूर ट्राई करना, ठीक है, रोटेट करते हुए अगर आप ग्रैंड लीग के चार या पाँच टीम से खेलते हो तो। अगर भी थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ही जाना।